भारतीय जनता पार्टी सांसद रीता बहुगुणा जोशी के बेटे मयंक जोशी को विधानसभा चुनाव का टिकट नहीं देगी। बीजेपी ने रीता जोशी के बेटे को टिकट देने से इनकार कर दिया है। रीता बहुगुणा जोशी ने एबीपी न्यूज से बेटे को टिकट नहीं दिए जाने की पुष्टि करते हुए कहा कि वह खुद भी अब चुनावी राजनीति से संन्यास ले रही है। बीजेपी सांसद ने कहा कि साल 2024 में संसद का कार्यकाल पूरा होने के बाद अब वह कोई चुनाव नहीं लड़ेगी। उन्होंने कहा कि अब भविष्य में कोई चुनाव नहीं लड़ना है। बेटे को लेकर रीता जोशी ने कहा कि मयंक खुद समझदार है और वह अपना फैसला लेने के लिए स्वतंत्र है। बीजेपी नेता ने कहा कि मयंक जोशी जो चाहे वह फैसला ले सकते हैं। रीता जोशी ने संकेत दिए हैं कि उनके बेटे मयंक जोशी पाला बदल सकते हैं। उन्होंने कहा कि मयंक पिछले 12 साल से राजनीति में सक्रियता के साथ काम कर रहे थे। मयंक अगर खुद इंतजार कर सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो वह जो फैसला लेना चाहे उसके लिए स्वतंत्र है। रीता जोशी ने कहा कि लखनऊ में मयंक ने लोगों की खूब सेवा की है। पार्टी को उन्हें साल 2019 के उपचुनाव में भी टिकट देना चाहिए था, लेकिन साल 2022 में उन्हें टिकट का वायदा किया गया था। अब साल 2024 में टिकट देने की बात कही जा रही है। हालांकि रीता जोशी ने यह भी कहा कि वे बीजेपी नहीं छोड़ेगी, वे पार्टी में ही रहेगी। सांसद ने कहा कि पार्टी अगर प्रचार के लिए कहेगी तो उसके लिए वह कैंपेन भी करेगी। उन्होंने कहा कि बेटे को टिकट ना मिलने के बावजूद बीजेपी छोड़कर जाने का उनका कोई इरादा नहीं है। रीता जोशी फिलहाल दिल्ली में ही हैं। उन्होंने कहा कि लखनऊ कैंट से पार्टी उम्मीदवार के नाम का औपचारिक ऐलान होने के बाद वह लखनऊ वापस लौटेगी। बीजेपी नेता ने कहा कि कार्यकर्ताओं और समर्थकों का बेटे के टिकट को लेकर बहुत दबाव है, इसलिए वह दिल्ली में ही रुकी हुई है। ऐसे में दोस्तों आपका इस खबर पर क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें और राजनीति से जुड़ी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।